वेलकम फ्रेंड्स, सो स्वागतम दोस्तों। पेट दर्द होना एक बिल्कुल ही आम समस्या है और यह पेट दर्द अलग-अलग कारणों से होता है और कारण बदलने के साथ-साथ पेट दर्द होने की जगह भी बदल जाती है। इसी कारण से काफ़ी बड़ी समस्या का सामना हमें करना पड़ता है। जब पेशेंट आता है तो उसे किस प्रकार की टेबलेट दी जाए, किस प्रकार की दवा दी जाए जिससे कि उसका पेट दर्द जल्दी ठीक हो जाए। इसी समस्या को ध्यान में रखते हुए आज का यह वीडियो बना रहा हूँ, जिसमें हम जानेंगे पेट दर्द को कैसे पहचानें, साथ ही किस कारण से पेट के किस हिस्से में दर्द होता है, पेट के किस हिस्से में दर्द होने पर कौन सी टेबलेट दी जाती है, ये बातें इस video में हम जानेंगे। इसलिए video को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको मिल सके। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। पेट दर्द को पहचानने के लिए सबसे पहले हमें पेट की संरचना, एब्डोमिनल एनाटॉमी की जानकारी होना जरूरी है। यह एब्डोमिनल एरिया हमारी नाभि के ऊपर, नीचे तथा दाएं तथा बाएं का जो एरिया है पूरा कंप्लीट ये होता है। यह हमारे फेफड़े खत्म होने से लगाकर जो कमर का निचला हिस्सा है यहाँ तक का एरिया है। इसे हम चित्र से समझ लेते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, फेफड़े खत्म होते ही हमारा लीवर स्टार्ट हो जाता है और लीवर के नीचे बाएं तरफ में स्टोमक है, जिसे हिंदी में हम अमाशय कहते हैं। और लीवर के राइट साइड में अगर बात की जाए, राइट साइड में नीचे की ओर यह गाल ब्लैडर है। गाल ब्लैडर के नीचे लार्ज इंटेस्टाइन, जिसे असेंडिंग लार्ज इंटेस्टाइन भी कहते हैं, ये खाने को ऊपर की तरफ भेजती है, फिर बीच में से सेंटर होके लेफ्ट लार्ज इंटेस्टाइन से नीचे की तरफ आके डायरेक्ट में चला जाता है। और जो असेंडिंग लार्ज इंटेस्टाइन है, जो राइट साइड वाली, इसके नीचे जो छोटा सा मुंह दिख रहा है ये अपेंडिक्स है और अपेंडिक्स के यहाँ पीछे की ओर किडनी होती है। सेंटर में ऊपर स्टोमक जो अमाशय है, इसके जस्ट पीछे की ओर पेनक्रियाज होती है। पेनक्रियाज के नीचे जब सेंटर में आ जाती है स्मॉल इंटेस्टाइन रहती है। और अगर लेफ्ट साइड की अगर तरफ बढ़े तो लेफ्ट साइड में लार्ज इंटेस्टाइन जो डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब नीचे की तरफ जो खाने को भेजती है वह होती है। लेफ्ट में किडनी भी होती है। और अब अगर लोअर एब्डोमेन की बात करें तो लोअर एब्डोमेन में फीमेल में अगर बात करें तो यहाँ पे यूटेरस, ओवेरी यह मुख्यतः रहते हैं और बाकी मेल तथा फीमेल दोनों में रेक्टम तथा यूरिनरी ब्लैडर ये सभी होते हैं। तो ये मोटा मोटी एनाटॉमी थी जिसको आपको जानना आवश्यक था। इसको जानने से आपको पता चल गया पेट में किस साइड में कौन सी चीज़ है। अब हम यह समझ लेते हैं किस जगह पे किस कारण से दर्द होता है और यहाँ थोड़ा बहुत आपको आइडिया लग ही गया होगा जिससे कि आपको ने एनाटॉमी जानी थी। अब बात करते हैं अपर एब्डोमिनल जो पेन है, जहाँ सबसे ऊपर हमें कलेजे में जो कहते हैं फेफड़े के जस्ट नीचे दर्द होता है बीचों बीच, तो यह दर्द पेप्टिक अल्सर, हार्ट बर्न तथा इनडाइजेशन, अपच की वजह से हो सकता है।
अगर बात करें अपर एब्डोमेन में राइट साइड में दाहिनी ओर किस तरह से दर्द होता है, तो ये गाल ब्लैडर में किसी प्रकार की समस्या होने पर, गाल स्टोन होने पर, पथरी हो जाने पर गाल ब्लैडर में यह दर्द होता है। और अपर साइड की जो लेफ्ट साइड है, इसमें अपर साइड का सेंटर साइड तथा अपर साइड की राइट साइड, ये तीनों ही दोनों फेफड़ों के नीचे और स्टोमक के पास में ये लगातार जो दर्द होता है वो आपको होता है पेनक्रियाटाइटिस, पेनक्रियाज में सूजन आ जाने के कारण। अब अगर बढ़ते हैं राइट साइड में लोअर abdominalpain जो होता है वो क्यों होता है, तो वह होता है अपेंडिक्स के कारण, किडनी के कारण और महिलाओं में ओवेरी में किसी प्रकार की समस्या होने के कारण। अपर एब्डोमिनल में लेफ्ट साइड में दर्द का एक और कारण है, वो है ड्यूओडिनल अल्सर होने के कारण भी दर्द होता है। और जैसा हमने जाना था पेनक्रियाज में सूजन है तब भी लेफ्ट साइड में दर्द हो सकता है। लोअर लेफ्ट साइड में जो दर्द होता है वह हो सकता है महिलाओं में तो ओवेरी के दर्द के कारण, इसके अलावा पुरुषों में ये हो सकता है कॉन्स्टिपेशन होने के कारण, कोलाइटिस होने के कारण, साथ ही किडनी के किसी समस्या के कारण ये लोअर लेफ्ट साइड में दर्द हो सकता है। अब लोअर abdominalpain जो अपने नाभि के नीचे का जो एरिया है यहाँ पे दर्द होता है, यह होने का कारण है यूरिन इन्फेक्शन हो सकता है, आईबीएस इरिटेबल बाउल सिंड्रोम की समस्या हो सकती है, ब्लोटिंग मतलब बहुत ज़्यादा गैस बन सकती है, और इसके अलावा महिलाओं में पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज या यूटेरस से जुड़ी हुई किसी प्रकार की समस्या हो सकती है। इस तरह से पेट में जिस जगह पे दर्द होता है उसके अकॉर्डिंग इसको डिसाइड किया जाता है किस कारण से दर्द होता है। अब अगर हमें पता चल गया है किस कारण से दर्द हो रहा है, किस जगह पे दर्द हो रहा है, तो हमें medicine देने में आसानी हो जाती है। तो सामान्य तौर पे जो medicine दी जाती है डॉक्टर द्वारा उसके बारे में जान लेते हैं। जब अपर एब्डोमेन में बीचों बीच दर्द रहता है तो उस समय एंटासिड प्रिपरेशन दी जाती है, मुख्यतः पेंटाप्राजोल, ओमेप्राजोल, रेबिप्राजोल इस प्रकार के कैप्सूल दिए जा सकते हैं जिसे हम पीपीआई कहते हैं। और एंटासिड सिरप भी दी जा सकती है, मुख्य एंटासिड सिरप है डाइजिन सिरप, तो यह दी जाती है जब अपर abdominalpain होता है। और जब राइट साइड में आपको पेन रहेगा, जो गाल ब्लैडर का स्टोन का पेन है या गाल ब्लैडर का पेन है, तो उस समय तथा जो अपेंडिक्स का पेन है राइट साइड में नीचे की ओर रहता है, इसमें किडनी स्टोन का भी पेन हम काउंट कर सकते हैं, तो इस समय कुछ पेन किलर टेबलेट्स दी जाती है। वह टेबलेट्स होती है डाइक्लोफिनेक, एसिक्लोफिनेक, निमेसुलाइड, ट्रेमाडोल या इसके साथ में पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन भी हो सकता है, जो सामान्य पेन किलर है, यह इस समय दी जाती है। और किसी व्यक्ति को अगर लेफ्ट साइड में लोअर abdominalpain है जो कॉन्स्टिपेशन के कारण होता है, तो इस कॉन्स्टिपेशन में लेक्सेटिव सिरप के साथ में एंटीस्पास्मोडिक दवा दी जाती है। लेक्सेटिव सिरप में हम लेक्टुलोज दे सकते हैं, बिसाकोडिल टेबलेट दे सकते हैं। इसके अलावा डाइसाइक्लोमिन टेबलेट, ड्रोटावरिन, ये एज एंटीस्पास्मोडिक देते हैं जिससे कि दर्द रुक जाए।
महिलाओं में जब लोअर abdominalpain होता है नाभि के नीचे के एरिया में, तो यह यूरिन इन्फेक्शन के कारण हो सकता है, पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज के कारण हो सकता है। इस समय दर्द को ठीक करने के लिए एंटीस्पास्मोडिक दवा ही दी जाती है, जिसको हमने जाना था डाइसाइक्लोमिन या ड्रोटावरिन, इसके साथ में पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। और पुरुषों में अगर लोअर abdominalpain होता है तो यह आईबीएस इरिटेबल बाउल सिंड्रोम के कारण हो सकता है, ब्लोटिंग मतलब गैस बन गई उस कारण से हो सकता है। और जब ये आईबीएस और ब्लोटिंग के कारण होता है तो उस समय एंटीस्पास्मोडिक जो टेबलेट है वह दी जाती, पेट दर्द में जो दर्द दवाएं दी जाती वह, उसके साथ में पीपीआई जो हमने जाना था पेंटाप्राजोल, ओमेप्राजोल, रेबिप्राजोल, यह दिया जाता है जिससे कि उसका दर्द ठीक किया जा सके। तो यहाँ हमने सामान्य तौर पर जो प्राइमरी रीजन है जिस कारण से पेट दर्द होता है, जिस जगह पे पेट दर्द होता है और उस जगह उस कारण के कारण जो दवाइयाँ दी जाती, टेबलेट दी जाती, उसके बारे में जानकारी ली है। और ये पूरी जानकारी मैंने अपने अनुभव के आधार पर बताई है। इसमें जो टेबलेट मैंने बताई है, हो सकता है कोई और किसी अन्य टेबलेट के बारे में बताए, क्योंकि अपनी चॉइस होती है, अपना अनुभव होता है, लेकिन जो सामान्य तौर पर दवाइयाँ प्रयोग ली जाती है वो यही टेबलेट्स होती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, कई अच्छी जानकारी आपको मिली होगी। यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताएं। वीडियो को यहीं खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।